घर-घर बाला जी, हर-घर बाला जी, हर-घर बाला जी साला सर देवासिया मैं कह निया मेंदीपुर देवासिया मैं कह निया घर-किर बादीशा मैं थले बैनिया मेंदीपुर दरबार गरीबों का हॉस्पिटल है और साला सर दरबार अमीरों का हॉस्पिटल है पुछो क्यूं? उस दरबार में अपने उपर से वार के परशाद गेर दिया जाता है और साला सर दाम में समामनी बोल-बोल के काम करवा लिया जाता है जैसा काम हो वैसी बात बन जाती है मेंदीपुर कौन-कौन गया है आप में से ताली बजाना जरा भूतों के थानेदार के लिए भूतों का थानेदार मेंदीपुर में रहता भूतो का थानेदार मैंधी पुर में रहता भूतो का थानेदार मैंधी पुर में रहता भग्तो की खाली जोली बैठा है वो भरता बापा है बड़ा ही कबाल ओ भग्तो बापा बड़ा है कबाल जे तू बाबा मेरे नाल में ता हो जागा निहाल कैसे निहाल हो जाओगे जगराओं एक भगत ने अनाज की एक लाख बोरी गोडाउन में लगाई जितना पैसा था सारा इनवस्ट कर दिया और एक बोरी के हूँ कि सुफ्ट काड़ी में धरली और बोला साला सर लेके जाओगा चूरमा मड़माऊंगा इसका जगराओं से मुगा नहीं पहुचा था वाच्मेन का फोन आगया पाओजी वापस आजाओ गोडाउन में आग लग गई जितनी पूची थी सारी लगा रखी थी बापस आजाओ वह बोला भाई मैं नहुंद इसकी आंद मदार क्यों का फोम बीगहां कीदा बापendra कि इंवेस्टमिंट गी थी इंभापर री मुनाफा किता वापैधा 대कां कीदा अग की दे लगी मेरे री लगी अग मेरे कोड़ता फेर भी इक बोरा बाच जाना है बाब बेदा सारा उड़ जाना है गटी वापस नहीं मुड़ी ते जनाब पर उस्सा रखियो बागा पुराणा नहीं पहुचिया बन्दा उसे भोच में दा दूबारा फोन आया केंदा बाब बाब जी वापस ना आयो बारतान ने दी खाली 2-3 वोरियाँ चक्र लगी है बाग की सब कुछ फिटता है तोसी जाके आओ जे तुब बाबा मेरे नार मैंता हो जान की निहार जे तू बाबा मेरे नार मैं ता हो जांगी निहार तेरे बिणा सिंदिगी मैं नू लगी दी बेहार बच्चा तेरा है का नहीं आ ना दान बाला जी कौन-कौन माफी मांगता है बाबा से क्रिश्चन धरम में एक दिन मिलता है पच्चे दिसम्बर पूरा साल कुछ नहीं करते एक बार जाते हैं I'm sorry फ्लीज गोर की वस बाई बाई खुश किस्मत हो सनातनी हो तुम तो रोजी माफी मांग सकते हो सौंबार को भोले नाच से मांग लो मंगल को बजरंगी तयार है माफी मांगने वाले बनू साथ कौन-कौन माफी मांगेगा बाला जी से तो रो हाथ उठाके जरा साली में जाकर बच्चा तेरा है लुदियाना ना दान बाला जी तो रंगली रंगली चुनरिया तेरे नाम बाला जी रंगली रंगली चुनरिया तेरे नाम बाला जी घर घर बाला जी दोनों हाथ उठाना दोरा लहरा दो मिलके घर घर बाला जी तो लहर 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 आयरे जन्दा बच्रंग बली का बच्रंग बली का जन्दा बच्रंग बली का भाई बिट्टू साउंड थोड़ा ढोल खोलो बिट्टू जी ढोल खोलो ओवराल साउंड खोलो थोड़ा पैड खोलो कीवोड दो इदर दो रिदम दो यहाँ लहर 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 आयरे जन्दा बच्रंग बली का जन्दा बच्रंग बली का जन्दा बच्रंग बली का जन्दा है क्या हर्वान जी का घर में अब दो दो लगाने पढ़ेंगे क्योंकि राम नौमी पे पत्थर गिर रहे हैं अब एक से काम नहीं चलेगा अब दो दो लगाने पढ़ेंगे आगे भी और पिछे भी और इसके तीन फाइदे हैं पहला फाइदा घर को बुरी नजर नहीं लगती किसी की दूसरा फाइदा जब घर की छत पे राम जी का जंडा लगा होता है तो किसी को बताना नहीं पड़ता ये घर किसका है और तीसरा फाइदा जब एक कलोनी में सो मकान होगे और सो के सो के उपर भगवा जंडा लगा होगा तो एक सो एक वा जो रहने आएगा वो भगवा धारी ही आएगा कोई और नहीं आएगा और चोथा फाइदा जब लुध्याना की गली-गली में भगवा जंडा लगा होगा तो पता लग जाएगा मलेर खोटला में भी कि ये लुध्याना वाले वही है जिनोंने आयोध्या में राम का मंदिर बनमा दिया दोनों हाथ उठाके कहने दा लेहरे जंडा बजरंग बली का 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 लेहरे लेहरे लेहराएरे बज़ना बज़नेक बली लेहरे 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 लेहराएरे बज़ना बज़नेक बली लेहरे लेहरे लेहराएरे बज़ना बज़नेक बली और ये ये दो लाइने आपके लिए छम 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 नाचे देखो वीरा दो आगा चमे चमे नचे देखो वीर हनुमादा कहते हैं लोगी से कहते हैं लोगी से राम का दिवादा चमे चमे जैश्री राम जैश्री राम भीरे नहीं होना चाहिए यहां की दिवारों में इतना राम हो जाए कि घर में रहने वाले को अराम हो जाए दोनों हाथ उठाके जैश्री राम चमे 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 नचे देखो वीर हाटो भाद राम की धुन में मस्त मगने है